जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar totke. मंगलवार को भूलकर भी न करें ये चार काम, नहीं तो होगी आर्थिक तंगी और पैसे पैसे के लिए हो जाओगे मोहताज। दोस्तों, हिंदू धर्म की परंपराओं के अनुसार माना जाता है कि हर दिन का अपना ही महत्व होता है। अगर दिन के अनुसार काम करें तो देवी देवता की कृपा भी आपके ऊपर हमेशा बनी रहती है और आपको जीवन में कभी भी किसी भी तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। हर एक दिन किसी न किसी देवता और ग्रह का होता है। इसी तरह ज्योतिष के अनुसार मंगलवार को मंगल ग्रह का कारक माना जाता है। इस दिन ऐसा कोई विशेष काम नहीं किया जाता जो हम आगे इस वीडियो में बताएंगे, क्योंकि इस दिन ऐसा काम करने से आपको असफलता मिलती है और आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है और आप रुपए पैसों के लिए मोहताज हो जाते हैं, कर्जे के नीचे दब जाते हैं, आपके सभी तरह के बने बनाए काम भी बिगड़ जाते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं उन बातों के बारे में जिनको हमें मंगलवार के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। पहला, धन न लें और न ही दें। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि मंगलवार के दिन किसी को भी धन नहीं देना चाहिए और ना ही किसी से धन लेना चाहिए। इससे आपको आर्थिक परेशानी और हानि हो सकती है। इस दिन किया गया कोई भी पेमेंट सही नहीं होता, इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें। शराब और मांसाहार से रहें दूर। मंगलवार श्री हनुमान जी का दिन होता है। इस दिन सात्विक रहना चाहिए, इसलिए शराब मांसाहार से हमेशा दूर रहना चाहिए, जिससे आपके ऊपर भगवान की कृपा हमेशा बनी रहे। साथ ही किसी भी तरह के काम में बाधा न आए। दाढ़ी या बाल बनवाना, परंपराओं के अनुसार माना जाता है कि मंगलवार के दिन दाढ़ी या फिर बाल भी नहीं कटवाने चाहिए, इससे आपको मंगल दोष लगता है। नाखून न काटें। मंगलवार के दिन नाखून काटना भी शुभ नहीं माना जाता। इस दिन नाखून काटने अशुभ होते हैं, जिसके कारण आपको बहुत तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, आप भी भूलकर भी ये चार काम मंगलवार के दिन ना करें, यदि आप अपने जीवन में खुशहाली चाहते हैं और अपने सभी कामों को बनाना चाहते हैं तो। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।